तो चलिए व्रत में खाने के लिए एक नाश्ता बनाते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसके लिए मैंने एक कप साबूदाना ले लिया है। इसे हम दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी डालकर इसे रात भर के लिए भिगो कर छोड़ देंगे या फिर आप दो से चार घंटे तक इसे भिगो कर रख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने बराबर मात्रा में पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं डाला है। इसे मैंने ढककर छोड़ दिया। अब हम एक पैन गरम करेंगे, उसमें हम आधा कटोरी मैंने ये मूंगफली के दाने लिए हैं। अब हम इसे रोस्ट कर लेंगे। धीमे धीमे आंच पर हमें इसे रोस्ट कर लेना है। तो हमारी मूंगफली भुन गई है तो अब हम इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। हमें इस तरह का पाउडर चाहिए तो देख लेते हैं साबूदाना को। तो साबूदाना हमारा बिल्कुल फूल चुका है और ये एक दूसरे से चिपका नहीं है, बहुत ही खिला खिला है। तो अब मैंने इसमें दो उबले हुए आलू को कद्दूकस करके इस तरह से डाल दिया है। इस तरह से आलू को कद्दूकस करके डालने से अच्छे से मिक्स हो जाता है इसमें। अब हमने इसमें कुटी हुई मूंगफली को डाल दिया है इसमें। आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला है, आधा चम्मच जीरा डाला है, अदरक अदरक और हरी मिर्च एक चम्मच डाला है, कूट कूट कर डाला था मैंने। अगर आपके पास पेस्ट है तो डाल सकते हैं। करी पत्ता डाला है इसमें, स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डाला है। अगर आप रोज़ के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप सिंपल वाला नमक डाल सकते हैं और अगर व्रत के लिए है तो सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। तो हम अब इसे हम अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद मैंने इसमें करीब लेमन के साइज़ का इसमें से थोड़ा सा मिक्सर लिया है। अब हम इसे टिक्की का शेप दे देंगे या फिर आप बड़ा भी इसे बोल सकते हैं। तो इस तरह से सारे साबूदाने बड़े को हमें बनाकर तैयार कर लेना है। तो मैंने सारे बड़े को बनाकर तैयार कर लिया है। तेल गरम होने के लिए मैंने रख दिया था। अब मैंने मीडियम फ्लेम पे तेल को गरम किया है। अब हम इसमें अपने बड़ा को इसमें डाल देंगे। दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। तो अब हम इसे इस तरह से पलट देंगे। उलट पलट कर हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपका व्रत नहीं भी है तो आप ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं, चटनी के साथ खा सकते हैं, केचप के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो अब एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा।
मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ इसी तरह की आसान सी रेसिपी लेकर। तो इसीलिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए और ये वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही मोटिवेशन का काम करता है, तो आप एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.
Wow!